सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके CrackExam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 22 नवंबर के इंपॉर्टेंट current affairs को हम लोग कवर करेंगे। पहला प्रश्न क्या है हमारा, अभी विश्व टीवी दिवस हम लोगों ने कब मनाया, टेलीविजन डे? तो आंसर होगा 21 नवंबर को। तो हर साल दुनिया भर में 21 नवंबर को ये वर्ल्ड टीवी डे के रूप में मनाया जाता है और ये दिन प्रसारण मीडिया की भूमिका को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। अब ध्यान से सुनना, 21 नवंबर को ही एको डे मनाते हैं, वर्ल्ड फिशरीज डे के रूप में भी, जिसकी थीम रही social responsibility in the fisheries value chain. इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अभी 15 नवंबर से 21 नवंबर तक हमने राष्ट्रीय नवजात सप्ताह के रूप में भी मनाया था। तो देखिए इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो नवंबर में जितने भी इंपॉर्टेंट डे अभी current affairs में आए सारे मैं आपको रिवाइज कराता हूँ, और अगर आपको याद है तो साथ साथ बोलते चलना, जिससे ये आपको भी याद होते चलेंगे। देखो 1 नवंबर को हमने वर्ल्ड वेगन डे के रूप में मनाया था। 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया। 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया। 8 नवंबर को वर्ल्ड रेडियोग्राफी डे मनाया। 10 नवंबर को वर्ल्ड साइंस डे मनाया। 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया। 12 नवंबर को वर्ल्ड निमोनिया डे मनाया और 12 नवंबर को ही लोक सेवा प्रसारण दिवस के रूप में मनाया था। 13 नवंबर को वर्ल्ड काइंडनेस डे, विश्व दयालुता दिवस मनाया। 13 नवंबर को ही राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस मनाया था। इस बार एक्चुअली धनतेरस के दिन मनाते हैं इसको। 14 नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज डे मनाया, विश्व मधुमेह दिवस। फिर 16 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस मनाया था और 16 नवंबर को ही राष्ट्रीय प्रेस दिवस भी मनाया। उसके अलावा 17 नवंबर को राष्ट्रीय मिर्गी दिवस हमने मनाया। फिर 18 नवंबर को भारत में हमने नेचुरोपैथी दिवस मनाया। 19 नवंबर को वर्ल्ड टॉयलेट डे मनाया और 19 नवंबर को ही राष्ट्र एकीकरण दिवस, नेशनल इंटीग्रेशन डे मनाया था। इंदिरा गांधी जी की जयंती को मनाते हैं। उसके अलावा 19 नवंबर को ही विश्व दर्शन दिवस, वर्ल्ड फिलोसफी डे मनाया। ये नवंबर के तीसरे गुरुवार को मनाया जाता है। फिर 20 नवंबर को वर्ल्ड चिल्ड्रन डे मनाया। 21 नवंबर को अब ये वर्ल्ड टीवी डे मना रहे हैं और वर्ल्ड फिशरीज डे भी मना रहे हैं। तो नवंबर के ये इंपॉर्टेंट डेज आप लोग याद रखना। हम बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में किस संगठन ने कोविड नाइन्टीन टीकों के बारे में गलत सूचना का मुकाबला करने के लिए हेलो पहल शुरू की है? तो आंसर होगा यूनाइटेड नेशन ने। तो अभी यूनाइटेड नेशन ने लंदन यूनिवर्सिटी में वैक्सीन कॉन्फिडेंस प्रोजेक्ट के साथ मिलकर के हेलो नाम से एक नई पहल शुरू की है। तो इसका उद्देश्य है कोविड नाइन्टीन टीकों के बारे में गलत सूचना के मुद्दों से निपटना। तो 100 से ज़्यादा वैज्ञानिक सोशल मीडिया के माध्यम से टीकों की सुरक्षा और प्रभावशीलता पर प्रमाणिक जानकारी साझा करने के लिए एक साथ आए हैं।
और भारत से भी 22 से अधिक वैज्ञानिक टीम हेलो में शामिल हुए हैं। अच्छा, यूनाइटेड नेशन की बात करेंगे। देखो, यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को और यही कारण है कि 24 अक्टूबर को हम यूनाइटेड नेशन डे मनाते हैं। वैसे 24 अक्टूबर को नेशनल फूड डे के रूप में भी मनाया जाता है और 24 अक्टूबर को ही वर्ल्ड पोलियो डे के रूप में भी मनाया जाता है। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा न्यूयॉर्क में और सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुतेरेस, जो कि पुर्तगाल से हैं। अच्छा, अभी पिचहत्तरवीं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अध्यक्ष कौन बने? वोल्किन बोजकिर बने। वोल्कन बोजकिर टर्की से हैं ये। और अभी भारत भी दो सालों के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का नॉन परमानेंट मेंबर बना है, तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइस, अगर आप में से कोई स्टूडेंट बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता है SBI PO exam में अब कुछ ही दिन बचे हैं, तो इस टाइम का भरपूर फायदा उठाइए और टेस्ट के साथ प्रिपरेशन को पूरा करिए। और आपकी प्रिपरेशन को मजबूत करने के लिए Unacademy के Top Educators जैसे कि अंकुश लांबा सर, आशीष अरोड़ा सर और निमिषा बंसल मैम, ये आपके लिए लाए हैं best free test series for SBI PO prelims, जिसमें होंगे रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और इंग्लिश टेस्ट और उनका एनालिसिस भी। तो ये जो Test Series है ये स्टार्ट हो रही है 29 नवंबर से और ये टेस्ट बिल्कुल फ्री है। तो आपको करना क्या है, जल्दी से एनरोल कीजिए दिए गए लिंक पे जाकर के, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, और अपनी प्रिपरेशन को मजबूत करें, ट्रैक करें और एग्जाम क्रैक करें Unacademy के साथ में। और उसके अलावा अगर Unacademy से कोई भी सब्जेक्ट आप बाय करते हैं तो आप प्रोमो कोड में CrackExam10 टाइप करिए, आपको इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में किस देश ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन संचालित डबल डेकर बसों को लॉन्च किया? तो आंसर होगा स्कॉटलैंड ने। तो अभी स्कॉटलैंड ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन संचालित डबल डेकर बसों को अपने एबरडीन शहर में लॉन्च किया है। तो वायु प्रदूषण को कम करने के प्रयास में इस तरह की बसों को लॉन्च किया है। तो ये जो बसें होंगी ना, ये वाटर वेपर का उत्सर्जन करेंगी, जबकि जो आपको पता है जो हमारी ट्रेडिशनल बसें होती हैं जो अभी चल रही हैं पेट्रोल डीजल वाली, वो कार्बन मोनोऑक्साइड को एमिट करती है, छोड़ती है। लेकिन जो ये हाइड्रोजन से संचालित बसें होंगी ये वाटर वेपर को रिलीज करेंगी। अच्छा देखो, मैंने आपको कई बार बताया है, ये जो स्कॉटलैंड है ये यूनाइटेड किंगडम का ही पार्ट है। मैं आपको मैप में दिखाता हूँ कैसे। अच्छा, उससे पहले एक और पॉइंट मैं आपको बता दूं, अभी ब्रिटेन ने भी 2030 से पेट्रोल और डीजल की जो कारें होती है उनकी बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है वायु प्रदूषण को रोकने के लिए। अब आप यहाँ पे देखिए मैप में, तो अगर आप देखेंगे तो इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स, अगर इन तीनों को आप मिलाते हैं तो आप इसको कंप्लीट बोलेंगे ग्रेट ब्रिटेन। और अगर ग्रेट ब्रिटेन में आप जोड़ देंगे नॉर्दर्न आयरलैंड को तो ये कंप्लीट बन जाएगा आपका यूके। अच्छा देखो, इनकी कैपिटल क्या क्या है, सबकी कैपिटल आपको याद होनी चाहिए। इंग्लैंड की कैपिटल आपको पता ही है लंदन है, स्कॉटलैंड की है एडिनबर्ग, वेल्स की कार्डिफ है और नॉर्दर्न आयरलैंड की है बेलफास्ट। तो याद रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने पोषित परिवार सुपोषित प्रदेश अभियान को शुरू किया? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश ने। तो मध्य प्रदेश सरकार ने पोषित परिवार सुपोषित मध्य प्रदेश अभियान को शुरू किया है। तो इसमें क्या होगा? तो इसके तहत राज्य सरकार अति गंभीर कुपोषित बच्चों को पोषण आहार देने के लिए दो किश्तों में चार सौ रुपये देगी। अब बात मध्य प्रदेश की है तो ये रहा मैप में मध्य प्रदेश। देखो इसकी कैपिटल भोपाल है और भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक आपको पता है भोपाल में ही खुला है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है और गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, जो कि यू, यूपी की भी है। उसके अलावा आपको याद होगा अभी मध्य प्रदेश सरकार ने काऊ कैबिनेट के गठन की घोषणा की है और मध्य प्रदेश सरकार ने जो केंद्र की प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर योजना है उसी के तर्ज पर मुख्यमंत्री रूरल स्ट्रीट वेंडर स्कीम को शुरू किया और उसी तरह से केंद्र की जो किसान सम्मान निधि योजना है उसी के तर्ज पे इन्होंने किसान कल्याण योजना को शुरू किया है। उसमें ये किसानों को चार हजार रुपये दे रहे हैं, जिस तरह से केंद्र छह हजार रुपये देती है ना किसानों को, उसी तरह से। अभी मध्य प्रदेश ने गंदगी भारत छोड़ो अभियान भी शुरू किया था और मध्य प्रदेश की छतरपुरा जिला पुलिस ने एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान भी शुरू किया। और एक और याद रखो, मध्य प्रदेश की बैतूल जिला पुलिस ने अभी आस-पास योजना भी शुरू की थी मध्य प्रदेश में सुसाइड केसेस को कंट्रोल करने के लिए। उसके अलावा आपको याद होगा अभी जो स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 आया था उसमें लगातार चौथी बार सबसे स्वच्छ शहर रहा इंदौर। और इंदौर से भी मैंने आपको दो पॉइंट बताए थे। इंदौर का जो देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट है उसे इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिला। इंदौर में ही देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम बनेगा। बाकी अभी मध्य प्रदेश सरकार ने रोको टोको अभियान शुरू किया था, जीवन शक्ति योजना शुरू की थी, एक मास्क अनेक जिंदगी नाम से एक जन जागरूकता अभियान शुरू किया था। अभी मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड ने इंतजार आपका सोशल मीडिया अभियान भी शुरू किया पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए। हमारा घर हमारा विद्यालय योजना भी यहीं पे शुरू हुई थी और मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसाय उत्थान योजना ये भी यहीं की है। उसके अलावा याद रखना शिशु मृत्यु दर के मामले में मध्य प्रदेश टॉप पे रहा। तो ये सारे पॉइंट अभी मध्य प्रदेश से हमने पढ़े थे current affairs में, लेटेस्ट हैं, इनको याद रखना। हम बढ़ते हैं आगे। फिर है अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना शुरू की है? तो आंसर होगा Rajasthan. तो अभी Rajasthan के जो मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी की जयंती पे, जो अभी हमने मनाई थी 103वीं जयंती, उसी उपलक्ष्य में ये इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना शुरू की है। अब है क्या ये योजना? तो देखिए इस योजना में क्या है, दूसरी बार मां बनने वाली महिलाओं को छह हजार रुपए दिए जाएंगे। तो इस योजना का मुख्य उद्देश्य है इससे गर्भवती महिलाओं को उचित पोषण मिले ताकि बच्चा हो वो भी स्वस्थ पैदा हो। और ये जो छह हजार रुपये मिलेंगे ये पांच चरणों में मिलेंगे अलग अलग।
टाइम सेट किया गया है। जैसे रजिस्ट्रेशन कराओगे उस वक्त हज़ार रुपये मिलेंगे, बच्चा पैदा होने पे हज़ार रुपये मिलेंगे, फिर उसके आप टीके लगवाओगे उस वक्त हज़ार रुपये मिलेंगे। इस तरह से मतलब टाइम सेट कर रखा है। और वैसे अभी इस योजना को Rajasthan के चार जिलों में ही शुरू किया गया है, लेकिन जल्दी पूरे राज्य में शुरू कर दिया जाएगा। अच्छा, वैसे वो चार जिले कौन कौन से हैं? डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर और प्रतापगढ़। अब देखो बात Rajasthan की है तो ये रहा मैप में Rajasthan. देखो इसकी कैपिटल जयपुर है और जयपुर को पिंक सिटी भी बोलते हैं और अभी जयपुर के परकोटे को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। बाकी याद रखना जयपुर में बनेगा विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम जिसकी सीटिंग कैपेसिटी होगी 75,000 की। और Rajasthan दिवस कब मनाते हैं हम लोग? 30 मार्च को मनाते हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं, गवर्नर हैं कलराज मिश्र और यहाँ के चीफ जस्टिस कौन है? इंद्रजीत मोहंती हैं। याद रखना भारत की सबसे बड़ी इनलैंड सॉल्ट वाटर लेक, अंतर्देशीय खारे पानी की झील ये आपको मिलेगी Rajasthan में और उस झील का नाम है सांभर लेक। बाकी अभी आपको याद होगा Rajasthan सरकार ने वात्सल्य योजना और समर्थ योजना शुरू की थी। उसके अलावा कानून बनाकर मास्क अनिवार्य करने वाला पहला राज्य बना Rajasthan. मोक्ष कलश योजना 2020 को भी शुरू किया था Rajasthan ने। उसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जयपुर में पत्रिका गेट का भी उद्घाटन किया था। Rajasthan ने वन स्टॉप शॉप योजना शुरू की। अच्छा, अब ध्यान दो, देखो ये हम योजना पढ़ रहे हैं इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना। तो इंदिरा से ही यहाँ पे एक और योजना चलती है, इंदिरा रसोई योजना, जिसमें जो गरीब जो मजदूर होते हैं उनको आठ रुपए में खाना दिया जाता है। और एक इंदिरा प्रियदर्शनी बेबी किट वितरण कार्यक्रम भी यहाँ पे शुरू किया गया था। उसके अलावा याद रखना जैव ईंधन नीति को लागू करने वाला पहला राज्य आपका Rajasthan ही है। बाकी नेशनल पार्क यहाँ मिलेंगे आपको Sariska national park, Mount Abu national park, desert national park, Keoladeo national park, Ranthambore national park और अब मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क भी है यहाँ पे। मुख्य रूप से तीन टाइगर रिजर्व हो गए यहाँ पे, Sariska tiger reserve, Ranthambore tiger reserve और ये मुकुंदरा हिल्स। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइज, आपको याद दिला दूं, इंपॉर्टेंट अवार्ड्स वाला वीडियो अपलोड हो चुका है, तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा हो तो वो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम में इंपॉर्टेंट current affairs के जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं उन पर हम वीडियो बनाएंगे। तो साथ के साथ आप इनको कवर करते जाओ ताकि बर्डन न पड़े। और हाँ, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चाहे वो वाला वीडियो हो चाहे कोई सा भी हो, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि इसी तरह से हम भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाते रहें आप लोगों के लिए। तो एक मोटिवेशन ज़रूर चाहिए होता है, सपोर्ट चाहिए होता है, वो आप ही लोग करोगे। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में किस शहर के पुलिस स्टेशन को आईएसओ सर्टिफिकेशन दिया गया? तो आंसर होगा कोहिमा। कोहिमा आप जानते हो ये नागालैंड की कैपिटल है और उसी के नॉर्थ पुलिस स्टेशन को क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम के लिए आईएसओ सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ है। और इस तरह से याद रखना, ये नागालैंड का पहला पुलिस स्टेशन या यूं कह सकते हो नागालैंड का पहला कोई गवर्नमेंट ऑफिस है जिसे ये सर्टिफिकेशन मिला है। अच्छा, आईएसओ से अभी आपको याद आता होगा, हमने पढ़ा था उड़ीसा की जो कैपिटल है भुवनेश्वर, वो पहला शहर बना हमारे देश का आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला for FSSM services. FSSM मतलब faecal sludge and septage management. और अभी दो चार महीने पहले ही हमने पढ़ा था कि उड़ीसा देश का पहला राज्य बना था जनजातीय छात्रावासों यानी कि जो ट्राइबल हॉस्टल्स होते हैं उनके लिए आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला। तो वो पॉइंट भी याद रखना। आईएसओ का मतलब होता है inter international organisation for standardisation. ये फुल फॉर्म भी आप याद रखो। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में भारत ईट ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा रवि किशन को। तो भारत ईट ये एक इंडियन फूड डिलीवरी स्टार्टअप है और अभी इसी ने एक्टर रवि किशन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और अगर आपसे यहाँ पे पूछा जाता भारत पे ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था, तो सलमान खान को। उसके अलावा अभी लेटेस्ट न्यूज़ की बात करेंगे तो 11 खिलाड़ियों को भी भारत पे ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था, याद होगा आपको। बाकी स्मृति मंधाना की बात करेंगे, अभी इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की ये ब्रांड एम्बेसडर बनी। राजकुमार राव सिस्का ग्रुप के ये ब्रांड एम्बेसडर बने थे, सिस्का एलईडी वगैरह जो आती है। आयुष्मान खुराना अभी बजाज अलायंस के ये ब्रांड एम्बेसडर बने। उसके अलावा आपको बता दूं यूनिसेफ ने भी इन्हें चिल्ड्रन राइट कैंपेन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। और अभी आपको याद होगा टाइम मैगजीन की 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल ऑफ 2020 की जो लिस्ट आई थी उसमें शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय फिल्म स्टार हैं ये आयुष्मान खुराना। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में किस राज्य ने दिव्यांगजन सशक्तिकरण योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा पंजाब ने। तो अभी पंजाब सरकार ने राज्य के दिव्यांग नागरिकों को सशक्त बनाने के लिए ये पंजाब दिव्यांगजन सशक्तिकरण योजना को शुरू किया है। किसने? पंजाब ने। अब पंजाब ने शुरू किया तो ये रहा मैप में पंजाब। कैपिटल इसकी चंडीगढ़ है, मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह और गवर्नर है वीपी सिंह बदनौर। अच्छा, अभी आपको याद होगा केंद्र सरकार के तीनों कृषि कानूनों को रद्द करने वाला पहला राज्य बना था ये पंजाब। उसके अलावा अभी पंजाब सरकार ने सरबत सेहत बीमा योजना को भी शुरू किया था। उसके अलावा घर घर रोजगार कार्यक्रम को शुरू किया था, स्मार्ट राशन कार्ड योजना को शुरू किया था। और पंजाब सरकार ने ही राज्य में हरियाली बढ़ाने के लिए आई रखवाली एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। और याद रखना पंजाब के गोबिंदगढ़ में एशिया का पहला continuous galvanised rebar production facility का भी उद्घाटन हुआ था। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊं आपको, पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव अभी बनी थी कौन? विनी महाजन। उसके अलावा पंजाब से आप याद रखो सिंधु डॉल्फिन पंजाब की राजकीय जलीय जीव इसको घोषित किया गया था। ये ब्यास नदी में पाए जाने वाली सिंधु डॉल्फिन है। बढ़ते हैं आगे।
फिर है, हाल ही में आयोजित पंद्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की थीम क्या है? तो आंसर होगा realising the opportunity of twenty first century for all. तो अभी जी ट्वेंटी देशों के लीडर्स की बैठक शुरू हो चुकी है। अभी 21 नवंबर को शुरू हुई, 22 नवंबर तक चलेगी ये, और इसकी अध्यक्षता कर रहा है सऊदी अरब, और ये वर्चुअली रूप से आयोजित की जा रही है सऊदी अरब के रियाद में। और इस जी ट्वेंटी समिट का जो फोकस है वो है कोरोना महामारी के प्रभावों और भविष्य की स्वास्थ्य सुरक्षा योजनाओं और वैश्विक अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करना। ये इसके मेन फोकस पॉइंट्स हैं। और इसकी थीम है, हिंदी में बोलेंगे तो सभी के लिए 21वीं सदी के अवसरों का एहसास। तो ये याद रखना। और भारत से इसमें मोदी जी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश के प्रधानमंत्री के साथ रुपे कार्ड के दूसरे चरण को शुरू किया? तो आंसर होगा भूटान। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और भूटान के जो प्रधानमंत्री हैं लोटे त्शेरिंग, उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रुपे कार्ड के दूसरे चरण को शुरू किया है। तो इस कार्ड के जरिए अब जो भूटान के जो नागरिक होंगे वो भारत में रुपे नेटवर्क का लाभ उठा सकेंगे। आपको याद होगा पिछले साल 2019 में इसके पहले चरण को शुरू किया गया था जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भूटान की यात्रा पर गए हुए थे। तो उस समय भारत के जो नागरिक हैं वो भूटान के एटीएम वगैरह में जो वहाँ पे जो पॉइंट ऑफ सेल मशीन होती है, पॉइंट ऑफ सेल मशीन क्या होती है, जब आप शॉपिंग वगैरह करने जाते हो तो वहाँ पे आपको मशीन पे कार्ड स्वाइप करना होता है ना, उसे कहते हैं पॉइंट ऑफ सेल मशीन। तो पहले चरण के तहत तो भारत के जो नागरिक थे वो भूटान में एटीएम वगैरह पॉइंट ऑफ सेल मशीन में आराम से लेन देन कर सकते थे। और अब जब ये दूसरा चरण शुरू हो गया तो इसमें भूटान के नागरिक भी भारत में इसका लाभ उठा पाएंगे। अब देखो बात भूटान की है तो ये रहा मैप में भूटान, कैपिटल थिम्पू है, करेंसी एंगुलट्रम है, वैसे भारतीय करेंसी भी यहाँ पे चलती है, और प्रधानमंत्री हैं लोटे त्शेरिंग। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में मास्टर कार्ड ने प्रोजेक्ट किराना लॉन्च करने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो आंसर होगा यूएसएआईडी के साथ में, मतलब United States Agency for International Development के साथ में। तो इसने और मास्टर कार्ड ने महिला उद्यमियों को विकसित करने और उभरने में मदद करने के लिए भारत में ये प्रोजेक्ट किराना शुरू किया है। और इसे शुरुआत में उत्तर प्रदेश के कुछ सेलेक्टेड सिटीज में जैसे कि लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, यहाँ पे शुरू किया गया। मास्टर कार्ड की बात करेंगे तो इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको न्यूयॉर्क में, और इसके अध्यक्ष हैं माइकल मेबेक और सीईओ अजय बंगा है। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस देश ने सक्रिय रूप से गिद्धों की संख्या बढ़ाने के लिए वल्चर एक्शन प्लान 2020 टू 25 को शुरू किया? तो आंसर होगा भारत।
तो अभी केंद्रीय पर्यावरण जो हमारे मंत्री हैं कौन, प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने अभी हाल ही में एक वल्चर एक्शन प्लान 2020 टू 25 को लॉन्च किया है। क्योंकि भारत में जो गिद्धों की संख्या है उसमें भारी गिरावट देखी जा रही है, तो इस परियोजना का जो मेन उद्देश्य है वो यही है कि देश में गिद्धों की संख्या में संरक्षण और सक्रिय वृद्धि करना। देखो भारत में अगर देखा जाए तो गिद्धों की 9 दर्ज प्रजातियां हैं, जिनमें से 4 गंभीर रूप से लुप्त होने की कगार पर है। तो ये प्लान हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था अभी वर्ल्ड टॉयलेट डे हमने कब मनाया, तो आंसर होगा 19 नवंबर को, और इसकी थीम भी थी sustainable sanitation and climate change. तो आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और आप लोगों को फिर से याद दिला दूं, वो अवार्ड्स वाला वीडियो देखना मत भूलना अगर नहीं देखा है तो। वीडियो कहाँ मिलेगा, प्लेलिस्ट में जाना, टॉपिक वाइज current affairs की प्लेलिस्ट खोलना, वहां पे आपको मिल जाएगा। और प्लीज़ वीडियोस को लाइक ज़रूर करा करें और इसे शेयर करना मत भूलें।